बहुत ध्यान से सुनिएगा, कई चीज हम लोग को नया नया जानने को मिलेगा। क्या प्रॉब्लम कुछ सॉल्व हो रहा है कि नहीं हो रहा है, और भी बहुत चीज है। फर्टिलाइजर मेकर नॉर्वे, नॉर्वे का, नॉर्वे एक तो कंट्री है यूरोप में, उसका एक बहुत बड़ा जायंट है, फर्टिलाइजर बनाता है। उसने बोला है world faces extreme food supply, और खराब न्यूज आ रहा है कि फर्टिलाइजर के शॉर्टेज होने वाले हैं। पुतिन, व्लादिमीर पुतिन जो रशिया का प्रेसिडेंट है, उसने कहा है तुम लोग जितना मेरे को रोकोगे उतना ही फर्टिलाइजर शॉर्टेज होगा। मैंने फोकस दिया चार एफ के ऊपर, फूड, फर्टिलाइजर, फ्यूल और फाइनेंस। वो बोलते हैं फर्टिलाइजर आप बैन, बैन लगाओगे, मेरा अलाउ नहीं करोगे। रशिया बहुत फर्टिलाइजर बेचता है, आप मेरा फर्टिलाइजर नहीं बेचने दोगे तो आपके पास फर्टिलाइजर नहीं आएगा, फर्टिलाइजर नहीं आएगा तो आप फूड नहीं उगा पाओगे, फूड नहीं उगा पाओगे तो आपका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम बने, कम फूड बनेगा, कम फूड बनेगा तो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ जाएगा और दाम बढ़ेंगे। विशियस सर्कल है। पुतिन हम लोग को वार्न करे जा रहा है इसको लेके। इंडिया में देखिए, इंडिया जो वर्ल्ड को आटा, गेहूं, आप लोग बोले थे गेहूं जो सप्लाई कर रहा है वो अब इंडिया रोक दिया था, मैंने बताया था। Food corporation of India, FCI जो है, फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया, वो इंडिया का सारा जितना एक्स्ट्रा गेहूं होता है वो खरीदता है। उसका देखिए क्या हुआ, 195 लाख टन इस बार करंट ईयर में करेगा, 444 था। इतनी गर्मी पड़ी है इस बार पूरे नॉर्थ में, वेस्ट में, सेंट्रल में, और बहुत जल्दी पड़ी है, बहुत लंबा पड़ा है, तो वीट का प्रोडक्शन बहुत कम होते जा रहा है। इसलिए फूड कॉर्पोरेशन ने कहा है कहाँ 444 लाख टन का एक्सपेक्टेशन था, सिर्फ 195 होगा। इसलिए इंडिया ने एक्सपोर्ट बैन किया है इसके अंदर। Prices of household appliances, geyser, mixer, cooker, toaster, iron, सब चीज के दाम 20% लास्ट ईयर से बढ़ गए हैं और आगे और बढ़ने का बात हो रहा है। मतलब मैं चाह के भी आप लोग को अच्छा न्यूज नहीं दे पा रहा हूं। पहले क्या था, एक साल पहले तक इतना डिमांड था, इतना डिमांड था कि अमेरिका में बड़े-बड़े डिपार्टमेंटल स्टोर के शेल्फ खाली थे, खाली सामान सब बिक्री हो जा रहे थे, पूरा डिमांड था, जो माल आता था बिक जाता था। अब उल्टा हो गया है, they are sitting on too much of inventory, माल ही माल भर गया है, कोई डिमांड नहीं है। क्यों नहीं है डिमांड? सब चीज के दाम इतने बढ़ गए हैं, तेल, फूड, फर्टिलाइजर, फाइनेंस और फ्यूल के, तो आदमी लोग का रुपया खर्चा हो जा रहा है सब उसके अंदर। करे तो करे क्या? ये देखिए, from food to fuel, clothes to car, everything is been getting costlier, but it pinches the most when our monthly supply of groceries goes up. अगर आप सोचो, इसलिए आपके मम्मी पापा लोग बोलते हैं खर्चा कम करो बेटा, ध्यान रखो, ज्यादा मत उड़ाओ, तो उनका बात सुनो।
दाम बहुत बार बढ़े लास्ट पचास साठ सत्तर सालों में, बट ऐसा दाम बढ़ना वाला सिचुएशन बहुत कम आया है कि सब चीज के दाम इतने जोर बढ़ रहे हैं जिसका कोई सोल्यूशन भी नहीं है। और ये दाम बढ़ क्यों रहे हैं? Because of that stupid war going on between Ukraine and Russia. देखा जाए तो यूक्रेन और रशिया के बीच में फाइट नहीं है, अमेरिका और रशिया के बीच में लड़ाई चल रहा है। और अमेरिका पागल हो जो रखा है रशिया को वीक करने के लिए, हराने के लिए, वो कोई भी हद तक जा रहा है। उसके चक्कर में पूरा वर्ल्ड पिस जा रहा है। बॉम्बे का, मुंबई का एक तो बहुत फेमस पॉपुलर ब्रेड है विब्स, उसके दाम 25% बढ़ गए हैं लास्ट फ्यू मंथ्स में। जस्ट इमेजिन, ब्रेड के दाम अगर 25% बढ़ेंगे तो आदमी लोग का सुबह का सारा, मतलब हर हाउस होल्ड में ब्रेड बिक्री होता होगा, क्या खरीद के खाते आदमी लोग। सोचे 25% दाम बढ़ गया है। ये एक चीज नहीं है, सब चीजें के दाम धीरे धीरे बढ़े हैं। तो ओवरऑल बजट बहुत महँगा होते जा रहा है। इट इज हैपनिंग। चिकन के दाम, मैंने एक दो वीडियो पहले कहा था, एग्स के दाम डबल ट्रिपल हो गए हैं, मिल्क के दाम बढ़ गए हैं, एंड तो और, और सबसे ज्यादा जो मीट वर्ल्ड में बिक्री होता है वो चिकन का है, और chicken meat is going up through the roof. It is getting more expensive, क्योंकि सब कंट्री एक काम कर रहा है। पहले उन लोग बेचते थे, एक्सपोर्ट करते थे, हर कंट्री सोचता है इंडिया की तरह यार मत बेचो, क्या पता शॉर्टेज हो जाएगा। इंडिया ने जैसे गेहूँ को रोक दिया है, शुगर के ऊपर थोड़ा रिस्ट्रिक्शन लगा दिया है, उसी तरह जो चिकन बेचते हैं कंट्री वो रोक रहे हैं, जो पाम ऑयल है सब अपना अपना कंट्री अपना अपना स्टेप ले रहे हैं। वर्ल्ड ग्लोबल विलेज था कि एक दूसरे के पास जा सकते थे, आ सकते थे, बट अब सीन चेंज हो गया, सब अपने आप को देख रहे हैं। टर्की, टर्की, टर्की का इन्फ्लेशन 73% हो गया। इमेजिन 73% था। इंडिया का इन्फ्लेशन 6-7% है, टर्की में इन्फ्लेशन 73% है। टर्की बहुत इंपॉर्टेंट कंट्री है वर्ल्ड का। मैंने बताया था अमेरिका, यूरोप और एशिया के बीच में वो एक टाइप का क्या है, एक तो एक टाइप का पुल है, it is a bridge, because आधा टर्की यूरोप में है, आधा टर्की एशिया में है। और टर्की का कैपिटल सब कोई सोचते हैं इस्तानबुल है। इस्तानबुल में बहुत पिक्चरों की शूटिंग होती है, सलमान खान की भी शूटिंग बहुत पिक्चरों की होती है, but Istanbul is not the capital of Turkey. Turkey का कैपिटल है अंकारा है, अंकारा इज द कैपिटल। ये देखिए हर जगह global story even worse, high energy cost could hit billions of people in emerging markets in far harder ways, including greatly impacting food supply and ability to heat homes in winter. ये सबसे बड़ा बात है।
होम्स विंटर में गर्म नहीं हो पाएँगे, क्योंकि हम लोग क्या तो चलो ठंडा होता है, हम लोग क्या गर्मी पड़ती है तो हम लोग को एयर कंडीशन चाहिए, इलेक्ट्रिसिटी चाहिए। यूरोप और अमेरिका में ठंड पड़ता है तो उनको गैस चाहिए, गैस से उन लोग क्या करते हैं, अपना वो करते हैं, क्या करते हैं उन लोग, अपना घर को गर्म हीट होता है, वो बंद हो जा रहा है। कितना बड़ा प्रॉब्लम आ रहा है इसके। और तो और वर्ल्ड का जो मोस्ट पावरफुल मैन है, वर्ल्ड का मोस्ट पावरफुल मैन कौन है? बाइडन। जो बाइडन, उसने कहा है, उसने हेल्पलेस है, वो बोलता है he doesn't foresee gas food prices falling for some time. जो सबसे पावरफुल मैन है, जिसके हाथ में सब कुछ है, वो बोलता है मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ, फूड, फर्टिलाइजर, फाइनेंस, फ्यूल, मैं कुछ नहीं कर सकता। अगर वो कुछ नहीं कर सकता तो भगवान ही जानता है हम लोग के साथ में चले गए हैं। I can't do a thing. और ये लाइन नोट कर लो, काम आएगा आपको। हंग्री नेशंस के सामने चॉइस है, devil and the deep sea, क्या करे क्या ना करे, या तो उधार दे, उधार वापस दे जो उधार लिया हुआ है, या अपने आदमी लोग को खिलाए। पे डेट्स और feed your people is the hungry nations impossible choice. क्या दुविधा में फंस गए हैं। जितना हम लोग के पास रुपया है, जो हम लोग जैसे फैमिली के पास जो रुपया है, या तो वो जो उधार लिया वो चुकती करे धीरे धीरे, या अपने घर वालों को खिलाए। ऑब्वियसली आदमी लोग उधार को नहीं दे रहे हैं, अपना हंग्री पीपल को खिला रहे हैं, उसके कारण उन लोग डिफॉल्ट कर रहे हैं, बैंकरप्ट हो रहे हैं और हालत खराब है। सो सो प्रिकेरियस अ सिचुएशन। और JP Morgan, वर्ल्ड में बहुत बड़े-बड़े फंड्स है, JP Morgan, Goldman Sachs, Merrill Lynch, Nomura, उनमें JP Morgan one of the biggest है। वो ट्रिलियंस ऑफ डॉलर मैनेज करता है, वो रुपया लगाता है आदमी लोग के लिए। बड़े-बड़े आदमी लोग को जब रुपया लेना होता है, लगाना होता है, तो JP Morgan के पास जाते हैं। JP Morgan का जो हेड है उसने बोला है, JP Morgan का हेड है उसने बोला है, ब्रेस योरसेल्फ। ब्रेस योरसेल्फ मतलब तैयार हो जाओ, विंटर इज कमिंग, तूफान आने वाला है। उसने कहा कि मैंने सोचा था पहले एक तो स्टॉर्म आने वाला है, कि स्टॉर्म क्लाउड मतलब मेरे को बादल दिख रहे थे कि बारिश होगा, तूफान आएगा, अब hurricane आने का बात है। Brace yourself for economic hurricane. अगर वो बोलता है तो बड़ी बात है। तो वो इतना रुपया मैनेज करता है वर्ल्ड का, उसको दिखाई दे रहा है प्रॉब्लम हो रहा है सब जगह। और तो और the pied piper of the world इलॉन मस्क जो वर्ल्ड का रिचेस्ट मैन है, उसने परसों रात को कहा है I have a super bad feeling about the economy. Elon Musk, Tesla का founder, Pied Piper of the world, world richest man, he is also concerned about and is not feeling good. उसको वर्ल्ड लग रहा है इकोनॉमी ठीक नहीं जा रहा वर्ल्ड का, और उसने उसका स्टेप लेते हुए टेन परसेंट अपना जो लेबर है, वर्क फोर्स है, उसको कट करने का बात किया। मतलब क्या है, अगर उसके यहाँ पे पचास हजार लेबर काम करते हैं तो उसने बोल दिया है मैं पांच हजार लेबर का काम, पांच हजार लेबर को छोड़ दूंगा। इमेजिन क्या होगा, और प्रॉब्लम चालू होगा, पांच हजार आदमी लोग को काम छोड़ दिया जाएगा, उन लोग घर बैठ जाएंगे, काम नहीं है, अनएम्प्लॉयमेंट नहीं है, अनएम्प्लॉयमेंट हो गया, इनकम नहीं आएगा, इनकम सैलरी नहीं मिलेगा, इनकम नहीं होगा तो डिमांड कम हो जाएगा, रिसेशन आएगा, सिचुएशन ठीक नहीं है। JP Morgan का चीफ इलॉन मस्क अगर ऐसा कुछ बोल रहे हैं तो सोचिए, जबकि इलॉन मस्क इलेक्ट्रिक व्हीकल बनाता है टेस्ला का, जो बोलते हैं फ्यूचर है वर्ल्ड का, वो बोल रहा है मेरे को दस परसेंट कट करना पड़ेगा, तो कितना बड़ा बात बोल दिया उसने। श्रीलंका जो सबसे पहले बर्बाद होने की कगार पे आया, वो तो अब टैक्स बढ़ा रहा है। इमेजिन, मतलब क्या करे, उसको लोन चाहिए, पैसा वो दे नहीं पा रहा, उधार डिफॉल्ट कर रहा है और लोन चाहिए, तो आईएमएफ इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने उसको बोला है कि टैक्स बढ़ाओ। अब जितना टैक्स बढ़ाओगे तो किसके ऊपर प्रॉब्लम होगा, पब्लिक के ऊपर, हम लोग के ऊपर। श्रीलंका में आज हुआ है, अब नेक्स्ट पाकिस्तान में हो रहा है, भूटान में हो रहा है, नेपाल में हो रहा है, बांग्लादेश में हो रहा है, वर्ल्ड में 195 देश है, एक एक करके सब जगह कहीं ना कहीं हो रहा है। श्रीलंका में तो बुरा हाल है, वहां के जो गवर्नमेंट के म्यूजियम्स है, क्रिकेट स्टेडियम्स है, वहां पे जो वो मॉन्यूमेंट्स है, उनको कोई केयर करने वाला नहीं है, सब खराब हो जा रहे हैं। स्टेडियम, मॉन्यूमेंट्स, वो सब पोर्ट्स, एयरपोर्ट सब खराब हो जा रहे हैं, बिकॉज लड़ाई इतना भीषण हो गया वर्ल्ड में, सब चीज के दाम बढ़ गए हैं। तो आदमी के पास क्या करे, या तो अपना उधार और ध्यान रखे या फिर अपने घर वालों को खाना खिलाए। Very difficult choice. अब हम लोग आते हैं जो इस झमेला का one of the biggest root जड़, जड़ है, वो जड़ क्या है, लड़ाई। लड़ाई नॉर्मली दो तरह से एंड होती है। न्यूयॉर्क टाइम्स ने देखिए कितना अच्छा बात बोला है, बोलता है लड़ाई दो तरह से एंड होती है। एक, या तो बैटल फील्ड में यहाँ पे लड़ाई चल रही है, वहां पे कोई जीत जाए कोई हार जाए तो पता चल जाता है क्या होगा। तो लड़ाई सॉल्व करने का दो ही आंसर, लड़ाई का अल्टीमेट दो ही होता है। एक तो, तो बैटल फील्ड में एक जन जीतेगा एक हारेगा, बात खत्म। और दूसरा होता है नेगोशिएशन टेबल पे बैठ के एक तो पीस ट्रीटी, शांति वार्ता करे और कुछ गिव एंड टेक होना चाहिए, वो कुछ देगा वो कुछ देगा। लेकिन लड़ाई इस पोजीशन पे आ गया है कि पी बैटल फील्ड पे तो कुछ लड़ाई खत्म नहीं होगा। मैंने पिछली बार वाला वीडियो में दिखाया था, जिन्होंने नहीं देखा वो जरूर देख ले।
लड़ाई एक कोने में जाके स्टेलमेट हो गया है। चेस में एक तो वर्ड होता है स्टेलमेट। स्टेलमेट क्या होता है? दोनों जन एक ही मूव चले जा रहे हैं बार बार, ना कोई एक भी कोई इधर उधर का मूव नहीं चल रहा, गेम एक टाइप का ड्रॉ हो गया है। उसी तरह से वो ड्रॉ अलग होता है, ड्रॉ का मतलब गेम खत्म हो जाना, ये स्टेलमेट है, दोनों जन सेम मूव चलते जा रहे हैं, नो एंड। लड़ाई का भी वही हालत हो गया है, स्टेलमेट हो गया है, ना नेगोशिएशन हो रहा है, ना बैटल फील्ड पे कोई जीतेगा। बड़ा अजीब बात है, एक कोने में जाके लड़ाई चलते जा रहा है और उसके चक्कर में पूरा वर्ल्ड खत्म हो जा रहा है। अब सौ दिन हो गए, परसों या कल सौ दिन हो गए लड़ाई को, सौ दिन, hundred days of war, and UN says there is no winner in this war. जो मैंने पहले भी एक बार आप लोग को कहा था, एक तो कोटेशन, बहुत अच्छा कोटेशन था जो मैंने आप लोग को पहले दिखाया था। वो कोटेशन क्या था? वो कोटेशन था कि in a war there is no, ये देखिए, war does not determine who is right, only who is left. War does not determine who is right, only is left. क्या होगा लड़ाई करके? लड़ाई लड़ाई माफ करो, गांधी जी को याद करो। सौ दिन हो गए लड़ाई चलते ही जा रहा है, चलते ही जा रहा है। अमेरिका, अफ्रीका जो पुअर नेशंस है, उनके रिप्रेजेंटेटिव गए हैं रशिया के पास कि भाई हमको अपना ग्रेन, आपका ग्रेन, यूक्रेन का ग्रेन दे दो, हमको आपका चावल, गेहूँ, जो भी पाम ऑयल है, जो भी आप बेचते हो, प्लीज हमको तो अलाउ कर दो। आप लोग लड़ रहे हो, अमेरिका लड़ रहा है, यूरोप लड़ रहा है, हम लोग तो खत्म हो जाएँगे। Putin holds talks with the head of African over grain export. बोला प्लीज हमको दे दो। पुतिन बोला हम क्या करें, मेरी गलती नहीं है। और वो अपना जेलेंस्की हीरो बना हुआ है, बोलता है पचास कंट्री के एम्बेसीज लोग वापस यूक्रेन में आ गए हैं, देखो हमने जीत हासिल कर रही है। ये भगवान, कौन समझाए इसको, पूरा यूक्रेन खत्म हो गया, रास्ते पे आ गया और तुम बोल रहे हो कि तुम जीत गए हो। मतलब क्या होगा, पचास नेशन वहाँ पे आके अपना एम्बेसीज खोल रहे हो और वो हीरो बने जा रहे हैं, क्या बताए। इसी पूरे चीज के अंदर, इसी पूरे चीज के अंदर हम आप लोग को जो समझा रहे एक बार देखिएगा, बहुत जरूरी है। ये एक तो बहुत बड़ा चीज है, ये आप लोग को एकदम आप नोट कर लीजिए, हंड्रेड परसेंट इसके बारे में बुक्स में लिखा जाएगा। इतना गजब का चीज हो रहा है। हम लोग के जो फॉरेन मिनिस्टर है, देखिए मैं आपको हर बार बोल रहा हूँ, मैं जब भी मोदी जी, मोदी जी, ममता जी, राहुल जी बोलूँगा, आउट ऑफ रेस्पेक्ट बोलूँगा। आप लोग बहुत यंग हो, मैं कोई पॉलिटिकल एफिलिएशन नहीं बोल रहा हूँ कि मैं इनका सपोर्टर हूँ, मैं उनका अगेंस्ट हूँ, ऐसा कुछ नहीं है। हम आपको जो बता रहे हैं out of respect for that person होता है। इसको आप लोग बहुत यंग हो तो इसको आप ये मत सोचिएगा कि मैं आप लोग को इन्फ्लुएंस करने की कोशिश कर रहा हूँ। इंडिया के जो एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर है, एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर का मतलब होता है फॉरेन मिनिस्टर ऑफ इंडिया, उनका नाम है S Jaishankar. This man is hitting the ball out of the park, छक्के पे छक्के मार रहा है। इतना ब्यूटीफुल लॉजिकल वे में इंडिया का पोजीशन एक्सप्लेन कर रहा है जिसका कोई हिसाब नहीं है, अनबिलीवेबल है। अभी इन्होंने परसों यूरोप के कंट्री में जाके इंटरव्यू दिया था, वहां पे उन्होंने जो जो बोला मैं उसका दो चार लाइन आप लोग को बोल रहा हूं, जरूर नोट करिएगा और कॉलर को उठाइएगा कि फॉरेन मिनिस्टर हो तो ऐसा हो वरना नहीं हो। गजब बोला इसने, गजब बोला है। पूरा अमेरिका, पूरा यूरोप इंडिया के ऊपर चिल्ला रहा है कि तुम रशिया का ऑयल मत खरीदो, तुम रशिया का ऑयल खरीद रहे हो, रशिया को पैसे दे रहे हो, रशिया उसी से लड़ाई कर रहा है। तो देखा जाए तो indirectly India is responsible for killing Ukrainian, India is responsible for this war. सब कुछ वो बार बार सब कोई अमेरिका और यूरोप इंडिया के ऊपर थोप दे रहे हैं। इन्होंने क्या दिया रिप्लाई, तुम्हारा खून खून, हमारा खून पानी, तुम्हारा कुत्ता टॉमी, हमारा कुत्ता कुत्ता। उन्होंने इसको एग्जाम्पल में कैसे दिया, वो बोला पहले बात समझो, आप रशियन गैस खरीद रहे हो, यूरोप पूरा रशियन गैस खरीद रहा है, तब कोई प्रॉब्लम नहीं है। हम लोग रशियन ऑयल खरीदे तो प्रॉब्लम है, गजब है। फिर वो बोलता है, उन लोग ने एक्यूज किया कि आप बहुत ज्यादा तेल खरीद रहे हो पिछले साल से। बोला भाई साहब हम लोग पहले बहुत कम खरीदते थे, अब थोड़ा ज्यादा, आप लोग चालीस खरीदते थे, अब आप लोग पचास साठ खरीद रहे हो। हम लोग वन खरीदते थे, वन, अब हम लोग नाइन खरीद रहे हैं। तो आप लोगों को लग रहा है हम लोग बहुत खरीद रहे हैं। आप लोग चालीस से पचास हो रहे हो, हम वन से नाइन हो रहे हैं, लग रहा है नाइन टाइम्स खरीद रहे हैं। मतलब ये क्या है? आप बताओ कि अगर हम लोग तेल लेने जाए, बोला आपने वेनेजुएला से तेल अलाउ नहीं कर रहे हो, ईरान से तेल अलाउ नहीं कर रहे हो, सऊदी अरेबिया तेल देने को रेडी नहीं है, जाए तो जाए कहाँ? आपका घर गर्म करने के लिए, आपका होम को हीट करने के लिए आपको गैस चाहिए, उसके लिए आप यूरोप से ले, रशिया से ले लोगे। हमारे घर के, हमारा फैक्ट्री चलाने के लिए, गाड़ी चलाने के लिए वो तेल चाहिए, वो नहीं खरीदे, ये कैसे हो सकता है? तो कुत्ता कुत्ता नहीं, तो कुत्ता टॉमी, हमारा कुत्ता कुत्ता, ये क्या लॉजिक हुआ? फिर उन्होंने कहा, एक, एक जने पूछा, सर आप इतने बड़े नेशन हो, आपको, आपको एक साइड लेना पड़ेगा, या तो रशिया का साइड या अमेरिका का साइड। बोला I am sitting not, I am not sitting on the fence, I am sitting on my ground. जो मेरे को ठीक लगेगा वह मैं करूंगा। मेरे को रशिया का कोई चीज खराब लगता है, मैं रशिया को खराब बोलता है, अमेरिका का कोई चीज खराब लगता है खराब लगता हूँ। मैं कोई साइड नहीं ले रहा हूँ, मैं अपना साइड ले रहा हूँ। वो बोलता है, इंडिया के जो फॉरेन मिनिस्टर उसने कहा we are twenty percent of the world's population, बीस परसेंट पॉपुलेशन हमारे यहाँ पे रहता है, वन पांचवा या छठा biggest economy in the world है। क्या हमको डिसीजन लेने का हक नहीं है? क्या हम अमेरिका और यूरोप के डिक्टेशन पे चले गए? बड़ी बड़ी बातें बोला उसने, ऐसा ऐसा बात बोल दिया है कि आदमी लोग हिला दिया। फिर कई जने बोला आप वीट एक्सपोर्ट बंद कर दिए, सबको भूखा कर दिए। बोला भाई साहब वीट एक्सपोर्ट हमने किस लिए बंद किया? क्योंकि हमने देखा पूरे रिच कंट्री लोग हम लोग का वो ले जा रहे हैं, वीट ले जा रहे हैं, सिंगापुर ले जा रहा है, हांगकांग ले जा रहा है, यूरोप के बड़े बड़े नेशन लोग हम लोग का सारा वीट खा जा रहे हैं। हमने देखा कि भाई सेम चीज वैक्सीन के साथ हुआ, सारा वैक्सीन कौन ले गया? अमीर कंट्री ले गया, गरीब कंट्री लोग को नहीं मिला। हमने बोला है वीट हमने एक्सपोर्ट बैन किया है, नहीं जो कंट्री को चाहिए वो डायरेक्टली हमसे बात करे, हम उनको दे रहे हैं। सिर्फ ये भी नहीं हो कि सारे रिच नेशन लोग जिनके पास पैसा है, जो लोग अरेंज कर सकते हैं, वही सारा वीट खा जाए, गेहूं खा जाए और गरीब लोग के नहीं रहे। उन्होंने स्टैटिस्टिक दिया कि लास्ट ईयर से इंडिया ने फोर एक्स मतलब चार गुना, चार गुना लगाम, चार गुना ज्यादा एक्सपोर्ट किया है गेहूं। कम कहां से किया है भाई? आप जो बोल रहे हो हमने कम किया, कुछ नहीं किया, हम दे रहे हैं, जरूरतमंद लोगों को दे रहे हैं, जिनको चाहिए उनके कंट्री के रिप्रेजेंटेटिव हमको फोन करते हैं और हम उनको प्रोवाइड करते हैं। तो बोला हम लोग को बिना बात का एक्यूज मत करो, हम लोग को बिना बात का प्रॉब्लम एक्सक्यूज मत करो। इंडिया काफी बड़ा है, वर्ल्ड का जितने प्रॉब्लम्स है कहीं ना कहीं उसके अंदर हम लोग सॉल्व कर सकते हैं, कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, हेल्प कर सकते हैं। We are playing a role, so please don't push ourselves too much. हम लोग को ज्यादा मत बोलो कि हम लोग भी वही कर रहे हैं जो सब कुछ बोला। वो एक, एक ने कहा अगर चाइना आपके ऊपर अटैक करेगा तो रशिया किसका सपोर्ट करेगा? रशिया आपका सपोर्ट नहीं करेगा, वो चाइना का सपोर्ट करेगा। तो उसने कहा, उन्होंने कहा भाई इंडिया और चाइना का लड़ाई दो साल डेढ़ साल से काफी सालों से चल रहा है, काफी सालों से हम लोग की लड़ाई चल रही है। क्या रशिया का हमने हेल्प लिया? नहीं। We are more than capable China को हैंडल करने के लिए। तो न, अपना नसीहत अपने पास रखो, हम लोग को आपका नसीहत नहीं चाहिए। ठोको ताली, एक बार ठोक दो ताली अच्छा से इस बंदे के लिए, एक बार चैट में ठोक दो ताली। This person deserves a standing ovation because बहुत बड़ी बात है ये। He deserves a standing ovation कि इसने इतना अच्छा से एक्सप्लेन किया है। It makes total sense of what he is saying. मैंने आप लोग को बोला था हर क्लास में मैं क्वेश्चन पूछता रहूंगा, अभी बाकी है, आप लोग एक तो क्वेश्चन का आंसर दीजिए। इंडिया का, इंडिया का फॉरेन मिनिस्टर कौन है? जल्दी बताइए, जल्दी बताइए। इंडिया का फॉरेन मिनिस्टर कौन है? जल्दी बताइए, जल्दी बताइए, जल्दी जल्दी चैट में डाल दीजिए इंडिया का फॉरेन मिनिस्टर कौन है। अभी मैंने बताया था अटेंडेंस और अटेंशन, जिन्होंने अटेंड कर रहे हैं और जो रिप्लाई करेंगे।
उन्हीं को प्राइज मिलने का लॉटरी के हकदार हो गए। मैंने पहले ही बताया था आप लोग को, दोनों चीज चाहिएगा आप लोग को। देखिए पेटीएम के जो मालिक है उसने बोला कि जिस तरह ये आंसर दे रहे हैं हम लोग के foreign minister, his talks will talks will be taught in classes. इतना अच्छा बोल रहा है वो, इतना बढ़िया से बोल रहा है कि उसको पढ़ाया जाएगा, जो मैंने अभी आप लोग को पढ़ाया। एक लास्ट चीज अब आप लोग को बता देते हैं। आप लोग को पता है नेटफ्लिक्स से सब कोई हम लोग पासवर्ड शेयर कर लेते हैं, सबको दे देते हैं, सबके फोन पे चलता है। इसलिए नेटफ्लिक्स के सब्सक्राइबर कम होते जा रहे हैं, एक ही पासवर्ड दस जन यूज करते हैं। अब अच्छे दिन खत्म हो रहे हैं। नेटफ्लिक्स स्टार्ट कर दिया ट्रायल पेरू, चिली, कोस्टारिका में पासवर्ड शेयरिंग धीरे धीरे बंद कर दे रहा है। अच्छे दिन गए। एक दिन सुबह हम लोग को पता चलेगा इंडिया में नेटफ्लिक्स से पासवर्ड शेयर अलाउ नहीं है, तब गई भैंस पानी में, हालत खराब हो जाएगा। तब तक तो जितना देखना देख लो, नहीं तो खत्म होके ही रहेगा। ये जो अभी हम आप लोग को बताया है ये बहुत बहुत जरूरी पार्ट है। आप लोग अभी जल्दी जल्दी रिप्लाई करिए, कौन से कंपनी ने पासवर्ड शेयरिंग करना बंद कर सकता है?